वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर ले Madhurima को, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखे हर हर महादेव, जय महाकाल। दोस्तों, देवों के देव महादेव के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है। भगवान भोलेनाथ सदैव आप पर अपनी कृपा बरसाते रहे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। 19 नवंबर 2021 को लगने जा रहा है साल का आखिरी Chandra Grahan. इन चार राशियों पर होगी धन की वर्षा। इन चार राशियों के जातक बन जाएंगे मालामाल। सफलता चूमेगी कदम, चमकेगी किस्मत के सितारे। आज की इस वीडियो में हम उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बताएंगे जिन पर इस Chandra Grahan का शुभ असर पड़ने वाला है, जिनके सितारे बुलंदियों पर होंगे, जो बन सकते हैं करोड़पति। क्या आपकी राशि भी इन बेशुमार भाग्यशाली राशियों में शामिल है? दोस्तों, ये Chandra Grahan कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को यानी 19 नवंबर 2021 दिन शुक्रवार को कृतिका नक्षत्र और वृषभ राशि में लगने वाला है। पंचांग के अनुसार इस दिन चंद्रमा वृषभ राशि में विराजमान होंगे। ऐसे में इस राशि और नक्षत्र में जन्मे जातकों पर ग्रहण का बहुत अधिक प्रभाव पड़ेगा, लेकिन कुछ राशियों के लिए ये बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। दोस्तों, जब भी ग्रहण की स्थिति बनती है तो इसे शुभ नहीं माना जाता। ऐसी स्थिति नकारात्मक ऊर्जा प्रदान करने वाली मानी जाती है। ग्रहण के दौरान सभी जीव जंतुओं पर, मनुष्य पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे में कुछ राशियों के जातकों को सावधान रहने की भी सलाह दी जाती है। उन राशियों के बारे में भी आज हम बताएंगे। साथ ही हम आपको बताएंगे कि कौन से कार्य इस समय वर्जित है और कौन से कार्य करने से इस ग्रहण का शुभ परिणाम आपको मिलेगा, जिससे जीवन में चल रही हर प्रकार की समस्याओं का आप समाधान पा सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्रमा को मन का कारक माना गया है। चंद्रमा जब अशुभ फल देता है या ग्रहण की स्थिति बनती है तो व्यक्ति को मानसिक तनाव, भ्रम और स्मरण शक्ति से संबंधित तकलीफें होती हैं। ग्रहण को एक अशुभ घटना के तौर पर देखा जाता है। ऐसा योग तभी बनता है जब राहु और केतु चंद्रमा या सूर्य के साथ युति बनाते हैं। ग्रहण योग से प्रभावित व्यक्ति के जीवन में अनेक कष्ट आते हैं। नौकरी व्यवसाय में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आर्थिक रूप से हालात बदतर होते जाते हैं। लेकिन दोस्तों, खासकर चार राशियां ऐसी है जो इस Chandra Grahan के असर के कारण सुख सुविधाओं में वृद्धि करेगी। इन चार राशियों के जातक धन संपदा में काफी ज्यादा लाभ प्राप्त करेंगे। इनके मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। नौकरी व्यापार में चमत्कारी रूप से तरक्की होगी। इस दिन बनने वाली सूर्य, मंगल और बुध की युति इन्हें बहुत ही लाभदायक परिणाम देगी। इसीलिए अशुभ माने जाने वाली ये Chandra Grahan आपको अद्भुत लाभ भी देगा। आपकी सुख सुविधाओं में आपको वृद्धि मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, अक्सर ग्रहण के प्रभाव से देश में कई प्रकार के अशुभ और शुभ प्रभाव देखने को मिलते हैं। कभी भूकंप, तूफान आदि प्राकृतिक आपदाएं भी आती हैं।
हालांकि ये आंशिक Chandra Grahan होगा जो भारत के असम और अरुणाचल प्रदेश में ही कुछ समय के लिए दिखाई देगा। इसके अलावा अमेरिका, उत्तरी यूरोप, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागर क्षेत्र में इस Chandra Grahan को देखा जा सकेगा। आंशिक या खंडग्रास ग्रहण की स्थिति में सूतक काल इतना प्रभावी नहीं होता है। Chandra Grahan जब पूर्ण होता है तो सूतक काल 9 घंटे पूर्व से आरंभ हो जाता है, लेकिन धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस ग्रहण के दौरान कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना बेहद ही जरूरी है। सूतक काल में खाना पकाना, पूजा पाठ करना वर्जित माना जाता है। ग्रहण के वक्त भगवान परेशानी में होते हैं, ऐसे में उनकी सिर्फ मानस पूजा करनी चाहिए। इस काल में बुजुर्ग व्यक्ति, बीमार व्यक्ति और बालक को छोड़कर किसी को भी भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। खान पान के पदार्थों में तुलसी दल अवश्य रखना चाहिए। सूतक काल के दौरान किसी भी प्रकार की धारदार वस्तुओं का प्रयोग ना करें। ग्रहण काल में सोना भी वर्जित है। इस दौरान भगवान का ध्यान करें। ग्रहण के बाद स्नान जरूर करें। इस अवधि में गर्भवती महिलाएं विशेष सावधानी बरतें। Chandra Grahan के दौरान शिव आराधना करने से लाभ मिलता है। 19 नवंबर को लगभग ग्यारह बजकर तीस मिनट पर Chandra Grahan लगेगा और शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट पर ग्रहण की समाप्ति होगी। इस काल के दौरान यात्रा आदि करने से बचें। कलेश, कलह, लड़ाई झगड़े से दूर रहें। Chandra Grahan के दौरान राहु केतु से संबंधित मंत्रों का उच्चारण करें। माना जाता है कि चंद्र को ग्रहण राहु केतु के कारण ही लगता है। इसके अलावा ग्रहण के दौरान हनुमान चालीसा, दुर्गा चालीसा, विष्णु सहस्त्रनाम, श्रीमद् भगवत गीता आदि का पाठ करना शुभकारी होता है। सूतक काल या ग्रहण काल में पूजा ना करें। देवी देवताओं की मूर्तियों का स्पर्श ना करें। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य ना करें। ग्रहण काल के बाद स्नान आदि कर शुद्ध होकर ही अन्य कार्य करें। Chandra Grahan के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए महामृत्युंजय मंत्र का जप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का आप जप करें। इस ग्रहण के आपके ऊपर अनेक प्रभाव होंगे। कुछ शुभ प्रभाव पैसे से जुड़ी, धन से जुड़ी कई तरह की समस्याओं से आपको मुक्ति दिलाएंगे, तो कुछ अशुभ होंगे। परंतु ये Chandra Grahan हमारे देश के साथ-साथ कई अनेक प्रदेशों में दिखाई देगा, जहां अशुभ प्रभाव के कारण कईयों को अनेक मुसीबतों का सामना भी करना पड़ेगा। जिन चार राशियों के बारे में हम बताने जा रहे हैं उनके लिए स्थिति बहुत ही शुभ रहने वाली है। वो धन धान्य से मालामाल होने वाली है। साथ ही कुछ ऐसी राशियां भी है दोस्तों जिन्हें सावधान रहने की जरूरत है, विशेष रूप से इस Chandra Grahan के दौरान। तो सबसे पहले चलिए जानते हैं कि भाग्यवान राशियां कौन सी है। सबसे पहले भाग्यशाली राशि है मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए ये ग्रहण बहुत ही शुभ लाभदायी रहने वाला है। धन प्राप्ति के लिए बढ़िया स्थिति बनने वाली है। जमीन जायदाद को लेकर कोई समस्या थी तो वो आसानी से सुलझ जाएगी। उन्नति के नए अवसर प्राप्त होंगे। कहते हैं कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
ऐसी ही कुछ शुभ स्थिति का आपको अनुभव होगा। ये Chandra Grahan आपको सफलता दिलाने वाला साबित होगा। जो नौकरी की तलाश कर रहे थे उन्हें पद प्रतिष्ठा अनुसार उचित नौकरी मिल सकती है। समाज में प्रतिष्ठा, मान सम्मान में वृद्धि होगी, आमदनी में वृद्धि होगी, अपार धन कमाने के योग बनने वाले हैं। कार्य में थोड़ी सी उलझन महसूस करेंगे, लेकिन आपके लिए अच्छी बात यह है कि उन उलझनों के बीच आपको अपनों का साथ मिलेगा। दोस्तों, रिश्तेदारों से मदद पा सकते हैं। अब दूसरी भाग्यवान राशि है दोस्तों मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए भी ये Chandra Grahan अद्भुत रहने वाला है। इस समय किया निवेश बहुत ही लाभदायक साबित होगा। थोड़े से प्रयास से भी बड़ी सफलता मिलने के योग है। व्यावसायिक जीवन में कार्य विस्तार होगा, जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, सराहना होगी, सहयोगी दोस्त, हर रिश्ते में मिठास आएगी। यही स्थिति दाम्पत्य जीवन में भी नजर आएगी। जीवन साथी के साथ रिश्ते मधुर होंगे, संतान सुख में वृद्धि होगी, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। बैंक या आर्थिक संस्थाओं से अगर आपका कोई लोन अटका हुआ था तो वो जरूर पास हो जाएगा। धन आगमन के नए स्रोत खुलेंगे, जमीन जायदाद, कोर्ट कचहरी के मामलों में जीत मिलेगी। राजनीति, समाज सेवा में कार्यकर्ता लोग के लिए लाभदायी सिद्ध होगा ये Chandra Grahan. नई ऊंचाइयों को छुएंगे। तीसरी भाग्यवान राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों की वित्तीय स्थिति इस समय मजबूत रहने वाली है। अतिरिक्त धन की जरूरत महसूस होगी तो धन प्राप्ति के पर्याप्त योग भी सामने आएंगे। आप सफलता की नई बुलंदियों को छुएंगे। ये Chandra Grahan आपके लिए बहुत ही मंगलप्रद रहने वाला है। अकस्मात धन की प्राप्ति होगी तो लॉटरी, शेयर मार्केट से लाभ प्राप्त हो सकता है। रिश्तों में मधुरता और मजबूती भी आएगी। नौकरी व्यवसाय में सहकर्मियों के साथ चल रही अनबन खत्म होगी। कामयाबी की ओर आप तेजी से बढ़ते जाएंगे। सफलता आपके कदम चूमेगी। धंधे व्यापार में लाभ ही लाभ नजर आएंगे। छोटी मोटी बीमारियां परेशान कर सकती है, उसमें थोड़ी सी सावधानी बरते। बड़े बूढ़ों के शुभ आशीर्वाद आपके सर पर रहेंगे तो बहुत ही लाभप्रद स्थिति आपकी इस समय रहने वाली है। चौथी भाग्यशाली राशि है मकर राशि। मकर राशि वाले जातक स्वास्थ्य संबंधित और निवेश संबंधित थोड़ी सी सावधानी बरतेंगे तो ये Chandra Grahan काफी उत्तम प्रभाव देने वाला है तथा लाभकारी साबित होगा। पारिवारिक संबंधों में बेहतरी होगी। मित्र, परिवार, पड़ोसी आपके साथ बेहतर रिश्ते बनाएंगे। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में विस्तार होगा। आर्थिक स्थिति मजबूती की ओर बढ़ेगी। कार्य में लगन और जबान पर मिठास आपके हर कार्य को सुगम कर देगी। इस तरह की व्यवहार कुशलता आपके कार्य में आ रही बाधाओं को दूर करेंगी। आर्थिक या व्यावसायिक क्षेत्र में कोई बड़ा कार्य आपके हाथों पूरा होगा। धन संबंधित मामलों में शुभ स्थितियां बनने वाली है तो आसानी से अच्छा खासा धन अर्जित कर सकते हैं। आप धन से मालामाल हो सकते हैं। ऐसी स्थितियां और योग बनेंगे। शिक्षा आदि में सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। घर में शुभ कार्य के आसार है। विवाह इच्छुक जातकों के विवाह के योग बनेंगे। अब देखते हैं कि बाकी राशियों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है ये Chandra Grahan. दोस्तों, ये Chandra Grahan वृषभ राशि में लगने वाला है। ऐसे में इस राशि में जन्मे जातकों पर ग्रहण का सर्वाधिक प्रभाव पड़ेगा।
बहुत बुरा प्रभाव तो नहीं कह सकते, लेकिन कुछ सावधानियां बरतेंगे तो संतुलित आपको मिला जुला असर देखने को मिलेगा। साझेदारी में काम कर रही हैं तो तालमेल में थोड़ी कमी आ सकती है। वरिष्ठों से सावधानी बरतें, वाणी में मिठास और दिमाग को शांत रखें, वाद विवाद से दूर रहें, सहकर्मियों से अच्छे संबंध बनाकर रखें। ऐसा ही कुछ विशेष सावधानियां कुंभ, मीन और वृश्चिक राशि के जातकों को भी रखनी होगी। वाद विवाद, कलह कलेश से बचें। इस समय अपना ज्यादा से ज्यादा समय ईश्वर की मानस पूजा में व स्तोत्र पाठन में लगाएं। दोस्तों, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।